Montreal Protocol. हाल ही के साइंटिस्ट के टीम ने रिसर्च किया है जो हमारे ओजोन को डिप्लीट करने वाले केमिकल्स हैं या ओजोन को ख़त्म करने वाले जो केमिकल्स हैं, उन केमिकल्स का बहुत ज़्यादा यूज़ हुआ है 2021 में। लेकिन अच्छी न्यूज़ ये है कि अब ये धीरे धीरे उन केमिकल्स का यूज़ डिक्लाइन हो रहा है। उन केमिकल्स को लोग अब कम यूज़ करने लगे हैं और क्योंकि उस पर कई सारे रिस्ट्रिक्शंस लगाए गए हैं इस Montreal Protocol के माध्यम से। ट्रोपोस्फियर और स्ट्रेटोस्फियर के बीच में एक लेयर आती है, ओजोन लेयर। तो जो सन की अल्ट्रावायलेट रेज आती है तो उस अल्ट्रावायलेट रेज से बचाने का काम करता है ये ओजोन लेयर। लेकिन अगर ये ओजोन लेयर कम या ख़त्म हो जाएगी तो यूवी रेज डायरेक्टली हमारे अर्थ पे पड़ेंगी, जिससे प्लांट्स, एनिमल्स सभी कुछ डैमेज होंगे। लेकिन आज के टाइम पे जो पॉल्यूशन हम कर रहे हैं, जो गैसेस, केमिकल्स हमारे द्वारा रिलीज़ हो रही हैं, उससे भी ये ओजोन लेयर डिप्लीट हो रही हैं और धीरे धीरे कम हो रही है। तो ये हमारे लिए चिंता का विषय था। धीरे धीरे ओजोन लेयर जब डिप्लीट हो रही थी जिन केमिकल्स की वजह से, उन केमिकल्स को कंट्रोल करने के लिए या उन पर रिस्ट्रिक्शंस लगाने के लिए नए नए एग्रीमेंट्स या प्रोटोकॉल्स को स्टार्ट किया गया। उनमें से एक था Montreal Protocol.